हेलो फ्रेंड्स, इस Balyamitrulu vlogs चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम सब दिवाली का डेकोरेशन दियों का कैसे करना है देखेंगे। देखिए ये मिट्टी का दिया है, इसको हम लोग कितना सुंदर से डेकोरेट करके आ, पानी और तेल मिला के कैसे करेंगे देखते हैं। हम मिट्टी का दिया लिए हैं और उसमें चारों तरफ हम रोज़ का पेटल्स को लगाए हैं। कितना सुंदर लग रहा है ना, चारों तरफ पूरा राउंड में पूरा रोज़ का पेटल्स उसके साथ लगाए। जहाँ पे बत्ती लगाना है वहाँ पे नहीं लगाए हैं। और इसी तरह से सारे दियों को रोज़ के पेटल के साथ डेकोरेट किए हैं। और इसमें पानी डाल रहे हैं, तेल नहीं डाल रहे हैं, पानी डाल रहे हैं। अस्सी प्रतिशत हम लोग पानी डालेंगे, पूरा भरना नहीं है, थोड़ा कम डालना है पानी उसमें डाल के। उसके ऊपर से हम लोग अभी तेल डालेंगे, लेकिन तेल को किनारे से डालेंगे, बीच में नहीं डालना है। तेल को किनारे से ऐसे डालना है। ट्वेंटी परसेंट आप तेल डालना है, बीस प्रतिशत आप तेल डालना है। उसको एक लेयर जैसा बन जाना चाहिए। जहाँ पे बत्ती रखते हैं उस प्लेस में से हम लोग तेल को धीरे से गिराएंगे ताकि वो एक लेयर जैसा बन जाए। इसी तरह से सारे दियों में तेल किनारे से डालेंगे, एकदम ध्यान से डालेंगे ताकि वो एक लेयर बन जाएगा। उसके बाद बत्ती, इसी तरह से बत्ती को लेके इस बत्ती को हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल में आधा घंटा तेल में हम लोग उसको रखेंगे। उसके बाद उसको निकाल के जहाँ दिया में रखते जाएंगे। दिया में, सारे दिया में हम लोग बत्ती रखेंगे। धीरे से रखना है, तेल और पानी को डिस्टर्ब नहीं करते हुए आराम से रखेंगे सारे दिया में। उसके बाद थोड़ा सा तेल फिर बत्ती के ऊपर भी डाल देंगे ताकि वो कनेक्शन बन जाए बत्ती का और तेल का। सो इस तरह से रखें। फिर बत्ती को थोड़ा सा हाथ से मलना चाहिए, तब जलाएंगे तो जल्दी से हमारा बत्ती जो है जल जाता है। जब हम लोग जलाते हैं बत्ती आराम से जलेगा इस तरह से करने से, हाथ से। इसके बाद अभी जलाएंगे।
वाह, कितना प्यारा लग रहा ना। इसी तरह से हम लोग सारे दिया को माचिस से जलाएंगे। बहुत सुंदर लग रहा है, सारे दिए जल रहा जल रहा है। हम लोग मार्केट से लाते हैं, कितना महंगा महंगा डेकोरेटिव कैंडल्स ये सब ले आते हैं, लेकिन वो एक टाइम के लिए काले रह जाता है। लेकिन अभी हम लोग जो दिया इस तरह से डेकोरेट करके लगाएंगे कितना सुंदर लगेगा पूरा। इस बार दिवाली आपका इसी तरह से फूलों का दिया से आप लोग का दिया घर सजेगा दिवाली का दिया से। कितना प्यारा लग रहा है ना। अगर आप इस तरह से दिया जलाएंगे तो आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगा। और ये जो पानी डाल के दिया जलाते हैं ना, इससे क्या होगा, हमारा हमेशा हम लोग पहले दिया जलाते थे तो तेल रह जाता है और बत्ती बुझ जाता है, ऐसा बहुत बार होता है। लेकिन अभी क्या होगा, इस तरह से पानी डाल के ऊपर से तेल डाल के जलाने से ये दो तीन घंटा तो आराम से जलेगा। जितना देर तक तेल है पूरा तेल ख़त्म होने तक आपको दिया जलेगा। इसके बाद हम लोग अगर बड़ा सा कोई भी दिया होगा उसमें कैसे जलाएंगे, उसके लिए एक पॉलीथीन लीजिएगा, थोड़ा सा सॉफ्ट और मोटा होना चाहिए। उस तरह से पॉलीथीन लेके स्क्वायर शेप में काट के उसको गोल सर्किल शेप में फोल्ड फोल्ड करके सर्किल शेप में काटेंगे। उसके बाद उसको किसी भी नुकीला चीज़ से, सुई से, किसी चीज़ से बीच में एक होल करेंगे। उस होल में हम लोग बत्ती को निकालेंगे, ऊपर नीचे रहेगा। इस तरह से नीचे से खींच के हम लोग अच्छे से बत्ती को उसमें कर देंगे। उसको साइड में रख के एक बड़ा सा बॉल लिए, घर में जो चीज़ है डेकोरेट करने के लिए, कोई पेड़ हो या कोई डॉल हो, उस तरह से किसी भी चीज़ से हम लोग डेकोरेट कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग बर्ड्स है, थिंक ये टू टूथपिक्स है, लेकिन यहाँ पे सजाने के लिए बर्ड्स के रूप में बहुत सुंदर लग रहा है। सो हमारे घर में जो है वो हम लोग यहाँ पे लगाए हैं। इस तरह से कोई भी लीव्स टाइप का है, घर में जो चीज़ है उसी चीज़ से फ्लावर्स होगा, आर्टिफिशियल फ्लावर्स होगा या पेबल्स होगा, किसी भी चीज़ से हम लोग इस तरह से डेकोरेट कर सकते हैं। डेकोरेट करके उसमें पूरा पानी से भर देंगे, बहुत सुंदर डेकोरेशन बन जाएगा ये दिया का, दिवाली का। सो पूरा पानी भरने के बाद आप किसी भी कलर से इस चीज़ को कलरफुल बना सकते हो। यहाँ पे ब्लू डाल करके ब्लू कलर से हम लोग थोड़ा सा पानी में मिला के डाल दिए हैं। या आप कोई भी पोस्ट पेंट कलर्स है ना, उस कलर से भी कर सकते हो, हल्दी से, कुमकुम से, किसी भी चीज़ से कर सकते हैं। उसके बाद उस बत्ती जो निकाले हैं उसको हम लोग तेल लगा देंगे, नीचे और ऊपर दोनों तरफ से तेल ऐसा लगा के इस प्लास्टिक को बत्ती के साथ हम लोग थोड़ा देर के लिए तेल में डुबा के रख देंगे, ताकि वो बत्ती जो है ऑयल को सोख देगा। जब भी हम लोग दिया जलाते हैं बत्ती को थोड़ा तेल में डुबा के रखने से दिया अच्छे से जलता है। उसके बाद इसमें जो भी आप डाल सकते हो, यहाँ पे मैंने सीप डाले हैं गोल्डन कलर का। इससे क्या होगा, आपको चमकता हुआ दिखाई देगा पानी के ऊपर। पानी के अंदर कुछ चला जाता है, कुछ पानी के ऊपर तैरता हुआ रहेगा, बहुत सुंदर से आपको दिखने लगता है। उसके बाद एक पत्ता लेंगे, पानी के ऊपर हमको दिया जलाना है, उसके लिए एक पत्ता लेके इस पत्ता के ऊपर भी हम लोग थोड़ा सा तेल डाल देंगे। इस पत्ता के ऊपर तेल डाल दिए और जहाँ पे पत्ता रखेंगे वहाँ पर भी थोड़ा सा तेल डाल दिए। और इस पत्ता के ऊपर हमने अभी तक जो काट के रखा था प्लास्टिक को बत्ती लगा के उस ल, उसको रख के उस पत्ता को उस पानी के ऊपर जहाँ पे हमने तेल डाला था वहाँ पे रख दिया। अब बत्ती को थोड़ा सा हाथ से मल देंगे, उसके बाद जलाएंगे। अब पानी के ऊपर तैरता हुआ दिया कितना प्यारा लगेगा। इसी तरह से आपके पास अगर बड़ा सा बाउल होगा तो उसमें बहुत सारे दिया पत्ता के ऊपर जला के आप रख सकते हो। छोटा सा है तो एक भी दिया जला के रख सकते हैं। यहाँ पे मेरा बाउल में तीन दिया जला हटा है तो तीन दिया लगा करके कितना प्यारा लग रहा है ना, बहुत सुंदर लग रहा है। आप भी इसी तरह से सुंदर सुंदर डेकोरेशन करके इस बार दिवाली में बहुत सुंदर से, कोई भी मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं है, मार्केट से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, घर में ही इसी तरह से पानी के ऊपर दिया जलाइए। किसी भी टब जैसा बहुत बड़ा सा ले करके उसमें बहुत सारा दिया जला के घर के आंगन में रख सकते हो, या मट्टी वाला दिया जला सकते हैं, या कोई भी कांच का ले सकते हैं। अगर आपका दिया बुझ जा रहा है बोल के आपको लगेगा तो उसके ऊपर थोड़ा सा, उसके साइड से किनारे से थोड़ा सा तेल डाल दीजिएगा तो वो दिया फिर से जलने लगेगा। जैसे कि इसमें दिख रहा था वो वहाँ पे बुझ जा रहा था, तो थोड़ा सा वहाँ पे आप तेल डाल सकते हैं, या नहीं तो उस बत्ती को हटा के दूसरा बत्ती भी लगा सकते हैं। लेकिन ऐसे तेल थोड़ा सा ट्वेंटी परसेंट तेल डाल के रखिएगा तो आपको आराम से दो से तीन घंटा आराम से जल जाता है दिया, कोई दिक्कत नहीं है। ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो बहुत लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा।